मालिकों, मैं बौद्ध Bhikkhu_Sumitratan बुंदेलखंड के दौरे पर हूँ और मैं इस समय चित्रकूट जनपद के मानिकपुर तहसील के एक गांव में पहुंचा हुआ हूं, जो रामनगर से थोड़ा हटकर के गांव है और इसे हाथी का तालाब कहा जाता है। इसका नाम क्या है?
लौरी।
लौरी नाम है इसका। और ये बहुत बड़ा तालाब है। ये तालाब पूरा चुनार के पत्थरों से घिरा हुआ है और इस, इस तालाब में ये पत्थर का हाथी बहुत बड़ा देखिए पानी में डूबा हुआ है। मैंने अभी लोगों को लगा करके आर के पटेल जी जो बहुत अच्छे लेखक हैं और हमारे बीच श्याम सुंदर जी हैं, गया प्रसाद बौद्ध जी हैं, बिंबादित्य हैं, पूरी टीम है। हम लोगों ने सब साफ कराया है और साफ कराने के बाद हम देख पा रहे हैं हाथी बना हुआ है पत्थर का। ये भी चुनार का पत्थर है और इसके ऊपर पाली प्राकृत भाषा में लिखा हुआ है, जिसकी मैं फ़ोटो लेकर के प्रोफेसर दरभंगा के जो हमारे प्रोफेसर हैं उनके पीस में भेज रहा हूं, ताकि पता चले कि किस समय का ये है और किस राज्य में ये बना है। मैं आपको बता दूं कि पूरा बुंदेलखंड बुद्ध की संस्कृति से भरा पड़ा है। आप देख सकते हैं ये सामने पूरा जिधर आपकी नज़र जा रही है पूरा ये चुना, चुनार के पत्थरों से घिरा हुआ है पूरा तालाब और बहुत खूबसूरत यहाँ का दृश्य है। और इसे लोग हाथी वाला तालाब बोलते हैं। और ये देखिए, ये तो हमने भी पढ़ा है, आप सब लोग जानते हैं कि हाथी बनाने की परंपरा बौद्धकालीन में हुई, सम्राट अशोक के ज़माने में हुई, बौद्ध राजाओं के ज़माने में हुई। और हाथी पर जो लिखा है वो पाली प्राकृत में लिखा है। ये बहुत बड़ा हाथी है, बहुत वजनदार है, पूरा ये खंडित हाथी, इसका कान तोड़ दिया गया है। और यहाँ आसपास में जो पर्वत श्रृंखला है, बिंद की पर्वत श्रृंखला है चित्रकूट जनपद में, यहाँ गुफाएं हैं, उन गुफाओं में भित्ति चित्र हैं तथागत बुद्ध के, जैसा कि मैंने महोबा में आप लोगों को दिखाया था। तो कभी आप आएँ और इस तालाब को जरूर देखें। पूरे बुंदेलखंड में बुद्ध की विरासत छुपी हुई है, जिसको हम लोग खोजने का काम कर रहे हैं। चित्रकूट के तहसील मऊ, विधानसभा मानिकपुर के खरगा लौरी लुखरा गांव में हमें समय है और यहाँ हम लोगों ने ढूंढा है।
लौरी लुक।
हमारे साथ हैं मिस्टर श्याम सुंदर जी, आर के पटेल जी, बिंबादित्य, गया प्रसाद बौद्ध। और हम लोगों ने बड़े घने जंगलों में, सुदूर जंगलों में जाकर खोजा है। यहाँ सम्राट अशोक का स्तंभ अब तक का भारत का सबसे मोटा यहाँ पाया गया है, जो अलग परिधि का है। इसकी मोटाई बहुत है और इसे हमने फीट बना करके नापा है, लगभग साढ़े पैंतीस मीटर मतलब फीट का ये लंबा है और इसकी चौड़ाई बहुत है। तो ये इसे देख करके हम लोगों को बहुत अच्छा लगा। आप कहीं भी जाइए पूरे भारत में देख सकते हैं, आप मैं दूर तक दिखा रहा हूँ आप लोगों को कि ये पड़ा हुआ है। इसे जब गिराया होगा तो ये जब नीचे गिरा होगा तो ये टूट गया है। और इस तरह से ये देखिए मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ ये सब पड़ा हुआ है। इस तरह से यहाँ इसकी शुरुआत होती है और यहाँ से लेकर के पूरा यहाँ तक चला जाता है। ये बहुत बड़ा ashok_stambha है। मेरे हिसाब से अब तक का ये भारत का सबसे मोटा और सबसे विशालकाय ashok_stambha हम लोगों को मिला है। इसके ऊपर संभवतः एलिफेंट या अशोक की लाट या बैल या घोड़ा कुछ रखा गया होगा, उसको हम लोग ढूंढ नहीं पा रहे हैं क्योंकि बहुत यहाँ नीचे खुदाई हो चुकी है तो मिल नहीं पा रहा है। ये अब तक का भारत का सबसे बड़ा और सबसे मोटा ashok_stambha है जिसे हम लोगों ने खोजा है। और मैं चाह रहा हूँ कि इस मुहिम में आप सभी लोग हमारा साथ दें। भारत को आप जहाँ भी खोदेंगे वहाँ बुद्ध की विरासतें आपको मिलेंगी। ये भारत साढ़े बारह सौ साल बुद्ध की संस्कृति से ओत-प्रोत रहा है। मैं अपील करता हूँ देश भारत के हक वंचित लोगों से, असहाय कमेरा समाज के लोगों से कि वो अपने पुराने गौरव को पहचानें और बुद्ध की, बुद्ध की संस्कृति को फिर स्वीकार करें, क्योंकि जहाँ भी आप खोदेंगे वहाँ बुद्ध मिलेंगे। आपके पुरखे बौद्ध थे, आप कोई धर्मांतरण नहीं करते हैं। अगर आप बुद्धिज्म को समझते हैं, जुड़ते हैं, मानते हैं तो ये आपकी घर वापसी होती है। आज बुंदेलखंड की पावन धरती महोबा के चरखारी विधानसभा के सालट उस जगह में पहुँचा हुआ हूँ। यहाँ के इतिहासकारों ने, यहाँ के जानकार लोगों ने ये स्पष्ट किया है लेखनी के माध्यम से कि ये जो जगह आप पीछे देख रहे हैं ये तथागत भगवान बुद्ध के ज़माने की, उनके शासक, चाहे वो महा महापद्मनंद रहे हों, चाहे वो मौर्यकालीन रहे हों, चाहे वो पाल राजा रहे हों, चाहे वो सम्राट कनिष्क रहे हों, चाहे वो सम्राट हर्षवर्धन रहे हों, उन राजाओं के कालीन का ये बौद्ध अध्ययन केंद्र है, ऐसा यहाँ के इतिहासकारों ने अपनी लेखनी में वर्णित किया है। आज मैं स्थानीय लोगों के संघर्षों के बाद, बड़ी लंबी सुदूर यात्रा करने के बाद जंगलों में, पहाड़ों में मैं पहुँचा हुआ हूँ और मैंने पूरा भ्रमण किया है। यहाँ भगवान बुद्ध की प्रतिमाएँ भी हमें मिली हैं और यहाँ की ईंटें और यहाँ की बहुत सारी चीज़ें जो हमने संरक्षित कर ली हैं, जो जिन्हें हम पुरातत्व के जानकार लोगों के बीच में ले जाएँगे ताकि वो तय कर पाएँगे कि ये जगह कब की है और क्या है। यहाँ की जो जानकारी हमें मिली है कि स्थानीय लोगों ने ये तय किया है कि पुराना बौद्ध अध्ययन केंद्र है। हमारे साथ देखिए स्थानीय सारे लोग हैं, इंजीनियर बिलाल जी हैं हमारे साथ, आप हमारे साथ हैं, क्या नाम बताएँ अपना? कुशवाहा जी हैं हमारे साथ, दूसरे एडवोकेट भारत सिंह कुशवाहा जी हैं, बिंबादित्य हैं, महेश जी हैं और हमारे साथ हमारे चालक दल के सदस्य, आ, पप्पू भाई हैं। ये सभी लोग हमारे साथ आए और आज हमने अध्ययन किया। यहाँ आकर के मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं अपील करता हूँ देश भारत के लोगों से कि जब भी वो बुंदेलखंड आएँ तो महोबा के चरखारी के सालट में ज़रूर आएँ, जहाँ बहुत सुंदर रमणीक बौद्ध अध्ययन केंद्र बना हुआ है। जिस तरह से तक्षशिला, नालंदा, उदंतपुरी, विक्रमशिला डेवलप किए थे बौद्ध राजाओं ने, उसी तरह से एक छोटा केंद्र था जहाँ प्राकृत पाली भाषा पढ़ाई जाती थी और बुद्ध की विपश्यना सिखाई जाती थी। बहुत अच्छा विपश्यना का यहाँ सेंटर बना हुआ है, अंदर खंडर हो गया है और यहाँ बहुत सुंदर तालाब भी बना हुआ है, आप देख सकते हैं। ये बहुत सुंदर यहाँ तालाब है जहाँ यहाँ बहुत लोग आते हैं, सुबह शाम नहाते हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं कि बहुत सुंदर रमणीक स्थान है, ये बहुत सुंदर जंगल है ये।
है ना। आप देख सकते हैं पहाड़ है पूरा, ये बहुत खूबसूरत जगह है यहाँ की। और मुझे बड़ी खुशी हुई यहाँ करके ये जान करके कि ये बौद्ध स्थल आज उपेक्षा का शिकार है। और मैं अपील करता हूँ देश भारत के सभी लोगों से कि इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, जन जन तक पहुँचाएं, ताकि पता चला कि भारत में आप जहाँ भी जाएंगे, जिस भी ज़मीन को खोदेंगे वहाँ बुद्ध ही निकलेंगे, क्योंकि बुद्धों का, बौद्धों का शासन यहाँ साढ़े बारह सौ साल रहा है। बहुत बहुत मंगल कामनाएं, बहुत बहुत साधुवाद, धन्यवाद।